तो भाई लोग, कल्कि 2198 एडी मूवी के बाद एक और ऐसा कंटेंट आया है जिसमें करण अर्जुन का खेल दिखाया जा रहा है। मैं बात कर रहा हूँ Gulshan Devaiah Anurag Kashyap starrer bad cop web series की। भाई इसमें भी करण अर्जुन की कहानी ही दिखाई गई है एक नई अंदाज में। करण अर्जुन दोनों भाई हैं और वो भी जुड़वा, जिसे प्ले करे हैं गुलशन देवा और दुर्योधन अनुराग कश्यप। मैं क्यों दुर्योधन बोल रहा हूँ अनुराग कश्यप को, वो आपको सीरीज़ के आखिर में पता चलेगा। एक्चुअली सीरीज़ की कहानी दो भाई के ऊपर है, करण और अर्जुन। करण एक पुलिस अफसर है और अर्जुन छोटी मोटी चोरी करने वाला, झोल झपाटा करने वाला। लेकिन दोनों भाई एक दूसरे पे जान छिड़कते हैं। अर्जुन कितना भी गलती करे, करण उसको हमेशा मदद करता है। एक बार अर्जुन एक मर्डर केस में फंस जाता है और करण को मदद मांगने के लिए जाता है और करण उस टाइम पे एक मिशन पे लगा होता है। अचानक गोलीबारी होती है और करण अर्जुन दोनों को गोली लग जाती है। करण वहीं पे मर जाता है लेकिन अर्जुन बच जाता है और सब लोग अर्जुन को करण ही मानने लगते हैं। तभी अर्जुन करण बनके यानी पुलिस अफसर बनके जिस मर्डर में वो फंसा है उसका पर्दाफाश करने के लिए कोशिश करता है। जिसका मर्डर हुआ है वो एक कड़क सीबीआई ऑफिसर का दोस्त था, तो वो सीबीआई अफसर अर्जुन को पकड़ने के लिए करण के पीछे लगा रहता है, जो कि खुद करण ही अर्जुन है। और इन सब में दुर्योधन यानी सीरीज़ के विलन अनुराग कश्यप कैसे इन्वॉल्व है, वो सब कुछ हमें इस सीरीज़ में देखने को मिलता है। और इतने में कहानी ख़त्म नहीं होती। अच्छा खासा फैमिली ड्रामा है, बाप बेटी की प्यार है और भाई भाई का इमोशन भी डाला गया है। पुलिस इन्वेस्टिगेशन सीरीज़ की फाइट सीक्वेंस आप काफ़ी एंजॉय करोगे। सीरीज़ को साफ सुथरे तरीके से बनाया गया है। एडल्ट सीन तो बिल्कुल ना के बराबर है, बिल्कुल ना के बराबर है और गालियाँ भी उतना सुनने को नहीं मिलता जब विलन का सीन सामने नहीं आता है। As compare to other series बहुत ही कम गालियाँ सुनने को मिलता है। गुलशन देवा, अनुराग कश्यप, सौरभ सचदेवा, हरलीन शेट्टी सीरीज़ के लीड स्टारकास्ट हैं और बेहतरीन तरीके से अपना काम भी किए हैं। मेरे हिसाब से एपिसोड थ्री, फोर, फाइव के बीच बीच में थोड़ा आप बोर फील कर सकते हो, पर उतना भी नहीं। बाकी ओवरऑल सीरीज़ काफ़ी बढ़िया है। एट एपिसोड की सीरीज़ है और हर एक एपिसोड तीस से पैंतीस मिनट के हैं, मतलब काट झाट करके आपको चार घंटे लग जाएंगे सीरीज़ को पूरा का पूरा कंप्लीट करने के लिए। और हाँ, आपकी चार घंटे बर्बाद नहीं होंगे, आपको मज़ा ज़रूर आएगा। मेरी तरफ से बैड कॉप को three point five star out of five. Hotstar पे बैड कॉप आप देख सकते हो। अगर दिख चुके तो कमेंट जरूर करना कि आपको कैसा लगा ये सीरीज़।